बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? स्टूडेंट्स, हम सेट का टॉपिक जो है वो पूरा कवर कर चुके हैं, पर एक स्टूडेंट की रिक्वेस्ट आई थी कि मिस तीन कमेंट्स आए हैं और सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बनाकर एक ही वीडियो में तीनों के आंसर्स दे दिए जाएं। फर्स्ट वाला ये है कि मिस डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है सेट में, डेफिनेशन बताई थी तो उसमें उन्होंने पूछा तो मैं इन पर क्लियर करती हूँ अभी। सेकंड क्वेश्चन है miss equal and equivalent set समझ नहीं आया। थर्ड स्टूडेंट ने कहा please proper and improper subset दोबारा क्लियर कर दीजिए। जी हम कर देते हैं आपको। फर्स्ट हमारे पास स्टूडेंट सेट है। Set is a collection of well defined object और डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट। इसका मीन होता है student the same object should not appear more than once. For example हमारे पास एक सेट है, देखें यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूँ। जैसे हमारे पास ये एक सेट है, वर्ड ले लें for example the sets of letter of word small, SMALL small. अब आप इसके सेट्स बनाएं, पहला बन जाएगा S, फिर बन जाएगा M, then A, then L, L। अब आप नोटिस करें कि यहाँ पे हमारे पास जो L है वो 2 टाइम आया है, ठीक है। L जो है वो हमारे पास यहाँ पर 2 टाइम आया है, तो ये सेट नहीं है। ऐसा एलिमेंट्स, कोई भी एलिमेंट अगर सेट्स के अंदर रिपीट हो जाएगा तो वो हमारे पास सेट नहीं है। एक और एग्जांपल देख लें। फॉर एग्जांपल हमारे पास ट्री, TREE tree, तो इसका सेट बनाया TR, इसके एलिमेंट्स हमने इसमें शो कर दिए। अब ये देखिए हमारे पास डबल ई जो है वो 2 टाइम आया, तो इसका मतलब ये भी हमारे पास सेट नहीं है। तो distinct mean the same object should not appear more than once. The set of letter small and tree are not set. ठीक है, ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। जब हमारे पास यानी कि कोई भी ऐसा वर्ड जो रिपीट ना हो रहा हो तो वो हमारे पास सेट है, अदरवाइज वो सेट नहीं है। सेकंड देखिए हमारे पास क्या है, इक्वल सेट। इक्वल सेट क्या होता है? Two sets A and B are equal if and only if each element A belong to B. A is equal to B. इसमें क्या है स्टूडेंट्स, हमारे पास दो सेट्स हमारे पास इक्वल होंगे, उनके अंदर के जो एलिमेंट्स हैं स्टूडेंट्स वो बिल्कुल सेम होने चाहिए। उनकी अरेंजमेंट बेटा डिफरेंट हो, लेकिन फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल के साथ बताती हूँ। जैसे देखें हमारे पास एग्जांपल है, एक सेट ले लें A B and then C, ठीक है।
दूसरा सेट ले लीजिए सी बी एंड ए। अब आप बताएं ये दोनों इक्वल हैं? जी बिल्कुल, ये दोनों के इक्वल, दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, इसलिए क्योंकि इन दोनों में जो हमारे पास एलिमेंट्स हैं वो सेम है। ए इसके पास भी है, ए इसके पास भी है, बी इसके पास भी है, इसके पास भी है, सी यहाँ भी है और सी, बस यहाँ पर इसकी अरेंजमेंट डिफरेंट है, पर दोनों के अंदर जो है हमारे पास एलिमेंट्स जो हैं वो सेम है। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों सेट जो हैं एक दूसरे के इक्वल हैं, is equal to. इस तरह करके आप इसका सैम्पल है, इसका इक्वल है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं स्टूडेंट्स। फॉर एग्जाम्पल ये 1 हो गई है, मैं आपको एक और एग्जाम्पल लेके बताती हूँ। फॉर एग्जाम्पल देखें N I L E, कुछ भी ले लें आप यहाँ पर M I L and E, ठीक है स्टूडेंट। अब आप देखें यहाँ पर इन दोनों के, यहाँ पर एन है और यहाँ एम है, तो क्या ये एक दूसरे के इक्वल है? नहीं, क्योंकि इनके नंबर ऑफ एलिमेंट जो अंदर दिए गए हैं वो अलग अलग हैं, तो हम कह देंगे not equal to. इस तरह के सैम्पल से आप इसको डिनोट करेंगे, ठीक है। इसकी नोटेशन ये हो। अच्छा, एक और सेट ले लेती हूँ मैं आपको ताकि सही से क्लियर हो। E A T eat and T E A T. देखें ईट एंड टी दोनों दिखने में अलग अलग हैं, पर इनके नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट्स जो हैं देखें दोनों सेम हैं। ई इधर भी है, यहाँ भी है, ए इधर भी है, इधर भी है, टी इधर भी है और इधर भी, तो हम कह सकते हैं दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। A is equal to B, यहाँ पर भी A is not equal to B, यहाँ इक्वल नहीं है, यहाँ पर इक्वल है, ठीक है। इन दोनों के दरमियान इस तरीके से आप स्लैश डालकर जो है not equal to बनाएंगे। अच्छा, फोर्थ एक और देख लेते हैं, टेबल एंड बिल्डर फॉर्म में भी हम देख लेते हैं। X X is an even number less than 4, ठीक है। और दूसरा सेट ले लेते हैं हम 2। अब देखें कह रहा है ऐसे इवन नंबर जो 4 से छोटे हों। इवन नंबर्स क्या होते हैं? ऐसे नंबर जो 2 से प्रॉपर तरीके से टोटली डिवाइड हो जाएं वो हमारे पास इवन नंबर होते हैं, 2 4 6 8, ठीक है, डिविजिबल बाय 2 जो होगा। तो अब हमारे पास ये कह रहे हैं 4 से छोटे, 4 से छोटे का मतलब क्या है, हमारे पास 2 आ जाएगा। और यहाँ पे अगले सेट में भी जो बी का सेट है हमारे पास वो भी 2 है। दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं? जी बिल्कुल, दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अब हम आपको बताएंगे इक्विवेलेंट सेट क्या होते हैं। उम्मीद है कि आपको इक्वल सेट समझ आ गया होगा। अब हम आपको बताते हैं इक्विवेलेंट सेट क्या होता है। Two sets A and B are said to be equivalent if they are same number of elements. If they are same number of elements, if A set is equal to B। देखिए मैं आपको क्लियर करती हूँ। इक्विवेलेंट जैसे इनका नाम है वैसे ही इनका काम भी है। अगर दो या दो से ज़्यादा सेट्स के जो एलिमेंट्स हैं वो एक जैसे होंगे तो हम कह देंगे कि सेट जो है वो इक्विवेलेंट सेट है। फॉर एग्जांपल हम आपको एग्जांपल देकर बताते हैं। जैसे मेरे पास एक सेट है ए बी एंड सी, ठीक है। इसी तरह मेरे पास एक बी का सेट है 1 2 एंड 3। अब देखें स्टूडेंट्स, ये दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। जी बिल्कुल एक दूसरे के इक्विवेलेंट है, क्योंकि यहाँ पे ऊपर जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ABCD दी गई है वो सिर्फ ABC है, लाइन से 3 सीरियल वाइज दिए गए हैं, काउंटिंग में 1 2 3 है, तो ये दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट हैं, बिल्कुल प्रॉपर इक्विवेलेंट है। अगर दो या दो से ज़्यादा सेट्स के एलिमेंट्स एक जैसे होंगे तो हम कह सकते हैं कि वो इक्विवेलेंट है। तो हम यहाँ क्या कह देंगे कि ये हमारे पास hence A and B are equivalent. ऐसे ही स्टूडेंट्स, चलिए मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देके बताती हूँ ताकि आपको सही से क्लियर हो। अच्छा देखें, एक और एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे R I F and E, ठीक है। दूसरा सेट ले लेते हैं F I R E। देखिए इनकी अरेंजमेंट तो डिफरेंट है पर नंबर ऑफ एलिमेंट दोनों में सेम है, तो हम कह सकते हैं दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। जी बिल्कुल दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। एक और देख लेते हैं ताकि आपको सही से क्लियर हो। देखिए हमारे पास ये है C A R car, A R C and S। देखें अब ये दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इनमें जिसमें जो एलिमेंट्स हैं वो यहाँ पर नहीं है, तो इसलिए ये सेट इसका इक्विवेलेंट सेट नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए एक टेबुलर फॉर्म भी हम देख लेते हैं, बिल्डर फॉर्म देख लेते हैं। X X is a counting numbers less than 3 13, एक सेट है। और इसी के साथ मैं आपका बी ले लेती हूँ, बी ले लेते हैं स्टूडेंट। इसके साथ मैं number of X X is the number of months in a year, ठीक है। अब क्या कह रहा है, काउंटिंग नंबर्स लेने हैं जो 13 से छोटे हों, 13 से छोटे हों। काउंटिंग नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, और हमारे पास there are 12 months in a year, 1 2 12, तो दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। ये बिल्कुल दोनों एक दूसरे के इक्विवेलेंट हैं। ठीक है, अब आपको समझ आ गया होगा स्टूडेंट इक्विवेलेंट सेट क्या होता है। अब थर्ड वाले स्टूडेंट ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था, miss please proper and improper subset clear कर दें। जी हम उनके लिए हम बता देते हैं proper subset क्या होता है। If a set A is a subset B and B is not equal to B, then A is a proper subset of B.
ठीक है। अच्छा, इसमें क्या है स्टूडेंट्स, जब हमारे पास इसको इसका जो सैम्पल होता है ना प्रॉपर सबसेट का, वो इस तरह आप उसके सैम्पल को इस तरह डोनेट करते हैं, इस तरह शो करते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है, जो हमारे पास स्टूडेंट्स जिस तरफ ये माउथ ओपन होगा ना, जिस तरफ हमारा ये मुंह खुला होगा वहाँ के एलिमेंट्स जो है वो ज़्यादा होंगे। बस ये आपने ये याद रखना है, जहाँ के एलिमेंट्स ज़्यादा होंगे, अगर एक और एक एलिमेंट इसमें मौजूद ना हो, ठीक है। इसका यही बनता है कि जिस तरफ हमारा माउथ जो है वो ओपन होगा वहाँ के एलिमेंट्स ज़्यादा होंगे और उसमें से एक एलिमेंट उसमें मौजूद ना हो, एटलीस्ट वन एलिमेंट जो है, वन नंबर जो है वो हमारे पास डिफरेंट हो। It means for example हमारे पास दो सेट है, मैं आपको यहाँ क्लियर करती हूँ। देखें जैसे हमारे पास एक सेट है ए, इसके एलिमेंट्स ले लेती हूँ A B and C. Then B के सेट जो है स्टूडेंट्स वो मैं ले लेती हूँ यहाँ पर A B C and D, ठीक है। देखें ए के सेट मैंने लिए हैं ए बी सी, बी के सेट लिए हैं मैंने ए बी सी डी, ठीक है। अब आप इन दोनों को देखें, अब हमारे पास बी के सेट ज़्यादा हैं, ठीक है, बी के सेट जो है वो ए के सेट के मुकाबले में ज़्यादा हैं, तो हम कह सकते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर ए जो है वो हमारे पास जो ए सेट है, A set to be proper subset of B, ऐसे ही है, ए जो है वो proper subset है बी का, ठीक है। ए जो है वो proper subset है बी का। जिस तरफ हमारा ऑफ हम वहां लगाएंगे जहां पे हमारे नंबर ऑफ एलिमेंट ज़्यादा होंगे, ठीक है। बी के एलिमेंट ज़्यादा हैं तो मैंने इसका मुंह किस तरफ किया है, बी की तरफ किया है। आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे पास proper subset क्या है। अच्छा स्टूडेंट, साथ साथ मैं आपको ये बताती चलूँ, स्टूडेंट कुछ एग्जांपल्स हैं सबसेट्स की। हमारे पास ए है 1 2 3, बी है 1 2 3 4 5 एंड सी है 1 3। अब आप देखें हमारे पास ए डैश बी है। अब आप बताएं हमारे पास बी के एलिमेंट ज़्यादा हैं तो हमारे पास जो है इसका मुंह सब proper subset का मुंह इस तरफ होगा। अब देखें अगला B dash C, B slash C, देखें बी एंड सी, तो बी के एलिमेंट ज़्यादा हैं तो इसका मुंह बी की तरफ होगा। अब ये देखें सी एंड बी, हमारे पास बी के एलिमेंट ज़्यादा हैं तो उसका मुंह बी की तरफ होगा। अब ए है 1 2 3 4 एंड सो ऑन जारी है, बी है 1 2 3 4, इसका मतलब ए के एलिमेंट ज़्यादा हैं तो इसका मुंह ए की तरफ होगा। इसी तरह ए ई you, second वाला बी सेट है हमारे पास, sets of consisting of the vowels of English alphabets, तो उसका मतलब A E I O U, B के एलिमेंट ज़्यादा हैं तो उसका मुंह इस तरफ होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब मैं आपको ये बताती चलूँ अब हमारे पास इम्प्रॉपर सबसेट क्या है। Improper subset, each set A is an improper subset of itself. इसका यही मतलब है कि हमारे पास जो है स्टूडेंट्स नंबर ऑफ एलिमेंट जो है इसके अंदर सेम होते हैं। अगर दो एलिमेंट दो सेट्स दिए गए हैं ए एंड बी, तो उन दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हैं वो हमारे पास सेम होंगे, एज it is numbers होंगे उसके हमारे पास, ठीक है। देखिए फॉर एग्जांपल हमारे पास ए है 1 2 3, और जो बी का सेट है वो भी हमारे पास है 1 2 3। नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे दोनों के सेम है, तो हम कहते हैं कि ये हमारे पास जो है वो इम्प्रॉपर सबसेट। अच्छा, इसके अंदर स्टूडेंट्स आपको इम्प्रॉपर सबसेट जब तक समझ नहीं आएगा जब तक आपको सबसेट समझ नहीं आएगा। सबसेट क्या होता है हमारे पास, if A and B are two sets, every element of set A contain in B that a set of B, subset of B. यानी कि जो एलिमेंट्स हमारे पास सेट ए में हैं वो हमारे पास बी में भी मौजूद होंगे, तो हम कह देंगे कि हमारे पास जो है दोनों एलिमेंट जो है इसके सेम है, तो हमारे पास ये ए जो है वो सबसेट है बी का। ठीक है, क्लियर हो गया होगा आपको जी स्टूडेंट्स। अब हमारे पास इसकी अरेंजमेंट तो डिफरेंट हो सकती है। अगर मैं इस तरह कह देती जी ए जो है वो हमारे पास 1 2 एंड 3 है और बी जो है स्टूडेंट्स हमारे पास 3 2 1 है, तो ये एग्जाम्पल हमारे पास जो है वो इम्प्रॉपर सबसेट की है, क्योंकि एलिमेंट्स हमारे अंदर सेम है पर हमारे पास इसकी अरेंजमेंट डिफरेंट है। तो कंफ्यूज नहीं होना, अगर अरेंजमेंट भी डिफरेंट होगी और सेम एलिमेंट्स होंगे तो इसका मतलब है कि हमारे पास बिल्कुल ये जो सेट दिया गया सेट है ए जो है वो बी का सबसेट है। ठीक है स्टूडेंट्स, आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ए जो है वो बी का सबसेट है, ठीक है, और बी जो है वो ए का सबसेट है। इसी दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट जो है वो सेम है, इसी तरीके से है। अच्छा, इसके साथ साथ स्टूडेंट्स मैं आपको थोड़ी सी नोटेशन बता दूं, क्योंकि हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे हम बच्चों को जो है व्हाट्सएप फ्री ऑनलाइन क्लासेस दे रहे हैं। उसमें कुछ मिस्टेक्स बच्चों ने की थी, तो मैंने सोचा कि मैं अपनी वीडियो में साथ साथ वो भी शेयर कर दूँगी ताकि वहाँ क्लियर हो जाए। देखिए सैम्पल्स हमारे पास यहाँ पर है इक्वल टू, इक्वल टू का सैम्पल ये होता है, not equal to होगा तो आप स्लैश डाल देंगे, ग्रेटर देन होगा तो स्टूडेंट्स आप इस तरह लिखेंगे, not greater than है तो इसमें स्लैश डाल देंगे, लेस देन है तो इस तरह सैम्पल होगा। ठीक है, दाल से निशानी लगाएं, दाल है तो ग्रेटर देन है, ठीक है, less than and not less than है तो आपने स्लैश डाल दिया, बिलोंग टू है तो ई लिखेंगे इस तरह, not belong to तो उसके ऊपर स्लैश डाल देंगे, इक्विवेलेंट सेट देखें इस तरह करके ई बनाएंगे ऐसे, और दूसरा ई not equivalent. ठीक है, अब हमारे पास क्या है यूनियन, इसी तरीके से होगा, बिल्कुल सिंपल you, और ये इंटरसेप्ट। बच्चे क्या करते हैं यू यू बनाते हैं और इंटरसेप्ट ऐसे एन करके बना देते हैं, दोनों रॉन्ग हो जाएंगे। proper subset हमारे पास क्या है स्टूडेंट्स, देखें ऐसे करके सी बनाया, ये proper subset है एंड not proper subset है। सुपर सेट क्या होगा स्टूडेंट्स हमारे पास, इस तरीके से आपने जो है वो बनाना है अपना, इसका दाल टाइप शेप, नीचे लाइन डाल दें, सच that slash होता है, रेडिकल साइन आपको पता है ये है, नल सेट या तो आपने इस तरह ब्रैकेट बनाना है या फिर आपने इस तरह ले, दोनों में एक, दोनों चीज़ें एक में नहीं चलेंगी। बच्चे क्या करते हैं कि कर्ली ब्रैकेट बनाया, then इसके अंदर ही जो है उन्होंने नल सेट लिख दिया। अगर नल सेट लिखना है या तो आपने ये लिखना है या आपने ये लिखना है। अगर साथ देखिए हमारे पास कॉम्प्लीमेंट है, अगर ए बाहर लगा है तो ये भी ए कॉम्प्लीमेंट है, बी कॉम्प्लीमेंट है, और इस तरह हमारे पास जो है वो बना हुआ है, कॉमा सा बना है तो ये भी कॉम्प्लीमेंट है, इस तरह करके ये छोटा सा जो है दाल सा बना है, एल टाइप शेप बनी है, ये भी हमारे पास कॉम्प्लीमेंट है। ठीक है, इन सब का मतलब, इसका मतलब है you minus ए, ए पे कॉम्प्लीमेंट है, बी है तो you minus B, ठीक है, एंड then अगर हमारे पास ये ए डिवाइडेड बाय बी है तो इसका मतलब भी ए माइनस बी है, ठीक है। और ए सिमेट्रिक बी का भी यही डिफरेंस है, ये भी डिफरेंस ही है, लेकिन इसमें क्या होता है you minus ए में जो ए के एलिमेंट्स बचते हैं वो लिखते हैं, जबकि ए डेल्टा बी में ऐसा होता है कि जो दोनों के एलिमेंट्स बचेंगे माइनस करने के बाद वो दोनों लिखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। और जो बच्चे 9th class से प्रमोट होकर क्लास मैट्रिक में आए हैं और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, प्लीज़ अपना नंबर जो है कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर दीजिए, इंशाल्लाह ऐड कर लिया जाएगा। फ्री ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं और हमें हमारी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट देना मत भूलिएगा। अभी भी कोई प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में लिख के शेयर कीजिए अपनी प्रॉब्लम, इंशाअल्लाह ताला आपको रिप्लाई देंगे। मिलते हैं जब तक नई वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।